आप स्लाइस की लिमिट यूज करते आ रहे हो लंबे टाइम से, और अभी यहाँ पर ऐसा टाइम बन गया कि आप इसकी लिमिट का पेमेंट नहीं कर पा रहे, आपसे इसकी लिमिट हो जाती है भाई overdue, आप इसका repayment nhi kar पा रहे। तो ऐसे में आपके मन में दोस्तों सवाल आ सकता है कि अगर हम स्लाइस का repayment ना करें तो ये हमारे साथ क्या-क्या कर सकता है। सबसे पहला तो एक ही सवाल, क्या ये आरबीआई रजिस्टर्ड है भी या नहीं भी। आपको पता है जो ऐप आरबीआई रजिस्टर्ड नहीं होती है वो भाई इलीगल तरीके से काम करती है, जैसे कि आपकी कॉन्टैक्ट लिस्ट को हैक करना, आपके व्हाट्सअप नंबर पर गंदे गंदे फ़ोटोज़ भेजना। तो इसलिए दोस्तों आपका ये भी जानना ज़रूरी है कि ये आरबीआई रजिस्टर्ड है या नहीं है। क्या इसके Recovery agent घर पर आएंगे, क्या ये हमारे खिलाफ कोई कोर्ट केस या पुलिस केस कर देगी। तो ऐसे आपके मन में ढेरों सवाल होंगे स्लाइस पे लेटर को लेकर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपके मन में जो भी डाउट चल रहे हैं सभी को क्लियर कर दूंगा। आपको वीडियो पूरी देखनी है, एंड तक देखनी है। चैनल पर पहली बार आए तो अभी के अभी सब्सक्राइब कर दो यार, और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन करो। वीडियो पसंद आएगी तो एक प्यारा सा लाइक भी कर दो। अगर फेसबुक पेज पर देख रहे हो तो पेज को यार फॉलो कर लो, आपको हमेशा ऐसे ही अपडेट मिलते रहेंगे, अर्निंग के रिगार्डिंग वीडियोस मिलते रहेंगे। जो भी आप लोन के दलदल में फंसे हो उससे निकालने के दोस्तों आपको तरीके भी बताऊंगा। आपको हमसे फ्री में बात करनी है, telegram group join कर लो। हम डेली दोपहर में दोस्तों वहाँ पर लाइव चैट करते हैं, ग्रुप डिस्कस करते हैं, जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट होता है, आपको एक रुपया भी नहीं देना होता। टेलीग्राम का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। पर्सनल बात करनी है तो व्हाट्सअप पर आ जाओ, व्हाट्सअप नंबर पर दोस्तों चार्ज लगता है। अपने टॉपिक की तरफ लौटते हैं दोस्तों। स्लाइस एक आरबीआई रजिस्टर्ड एनबीएफसी है, इस चीज़ का आप ध्यान रखना। स्लाइस आरबीआई रजिस्टर्ड एनबीएफसी है, कोई भी इलीगल काम नहीं करेगी। इस टाइम पर दोस्तों इनके प्ले स्टोर पर एक करोड़ प्लस डाउनलोड और 4.4 स्टार की रेटिंग है। तो आप समझ सकते हो कि ये कितने अच्छे तरीके से कामकाज कर रहे हैं, मार्केट में इनकी कैसी पकड़ है। स्लाइस के दोस्तों Recovery agent किसी के घर पर आते नहीं देखे, तो आप Recovery agent की टेंशन से तो परेशान मत होइए, क्योंकि इनके Recovery agent दोस्तों किसी के घर पर आते अभी तक नहीं देखे। ना ही कोई पुलिस केस होता है, ना कोई कोर्ट केस होता है। अगर आपको ये टेंशन होती होगी कि भाई कोर्ट केस ना हो जाए, पुलिस केस ना हो जाए, भाई नहीं होता। लीगल नोटिस आजकल सभी ये भेजते हैं, जो कि एक वकील के द्वारा तैयार किया जाता है। इसे आप रिमाइंडर नोटिस समझ सकते हो, एक तरह से फेक मान सकते हो। अगर ये नोटिस आता है तो दोस्तों डरने की कोई बात नहीं है, आपके खिलाफ ना तो कोई मुकदमा हुआ है, ना ही कोई केस हुआ है। अगर ऐसे नोटिस आते हैं तो उनको आप इग्नोर करो, कोई बात नहीं है। लेकिन अगर आपके पास पैसे हैं तो टाइम से repayment भी करो, ये भी ज़रूरी है। अगर आपके पास पैसे हैं तो टाइम से repayment कर दो यार। Repayment करने से आपका सिबिल स्कोर बढ़िया होता है। आपको पता है अगर आप टाइम से repayment करोगे तो आपका सिबिल स्कोर अच्छा हो जाएगा। अगर टाइम से repayment नहीं करोगे, आपका loan overdue चलता रहेगा, तो धीरे धीरे करके आपका सिबिल स्कोर ख़राब हो जाएगा। और सिबिल स्कोर ख़राब होना दोस्तों बहुत बुरी बात है, आपको फ्यूचर में अच्छे लोन कभी नहीं मिल सकते। इनके Recovery agent भाई आपको बार बार पर कॉल करेंगे, दिन में दो बार, चार बार, दस बार भाई कॉल करते ही करते हैं। Recovery agent के फ़ोन कॉल को आना बंद करवाना है। आई बटन में एक वीडियो का लिंक है और उसी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ये वीडियो देखने के बाद उस वीडियो को जाकर देख लो। Recovery agent के जो भी फ़ोन कॉल आते हैं दोस्तों वो बंद हो जाएंगे। आपको कंपनी से टाइम भी मिल जाएगा repayment करने के लिए। बाकी की दोस्तों स्लाइस से डरने की कोई बात नहीं है। तो एक बात ध्यान रखना, इनके Recovery agent police वाले बनकर, जज बनकर, लॉयर बनकर ऐसे बात करते हैं, बोलते हैं आपके ऊपर मुकदमा हो गया है, आपके ऊपर एफआईआर हुई है। तो ऐसा कुछ नहीं है भाई, पुलिस का ये काम नहीं होता। इनके Recovery agent ही ऐसे कॉल करते हैं, बाकी का कोई डरने की बात नहीं है। अगर आपके पास ऐसे कॉल आते हैं तो आप इनको इग्नोर करें। ठीक है, आप बार बार पर परेशान मत होना कि भाई मेरे पास ऐसे कॉल आ रहा है। आप ऐसा मत करना कि दस वीडियो यूट्यूब पर सर्च करने लग जाएं कि मेरे पास पुलिस का कॉल आ रहा है क्या करूं। भाई इनके Recovery agent ही कॉल करते हैं। ज़्यादातर ऐप्स के Recovery agent इस हथकंडे को अपनाते हैं, तो आपको डरने की कोई बात नहीं है। बाकी का आपके साथ कुछ भी इलीगल नहीं होगा। आप डरो मत, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लो। वीडियो पसंद आई है लाइक भी कर दो। फेसबुक पेज पर देख रहे हो तो पेज को फॉलो करो और वीडियो को लाइक करो। आपका कोई भी दोस्त रिश्तेदार ऐसी समस्याओं से परेशान है तो उसके लिए यार इसको शेयर कर दो। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में।